दोस्तों, फ्रांस की ओर से आज एक बहुत बड़ी खबर निकलकर आई है भारत के लिए। दरअसल आप सभी को पता है कि जीई के साथ में भारत ने jet engine deal sign की थी जब पीएम मोदी अमेरिकी यूएस स्टेट विजिट पर गए हुए थे। वहां पर भारत और जनरल इलेक्ट्रिक के बीच में इंजन डील को लेकर समझौता हुआ था। तब ये लोगों ने कहा था कि अगर अब फ्रांस एमका के इंजन को लेकर थोड़ी भी लेट लतीफी करता है तो फ्रांस एमका के इंजन से हाथ धो बैठेगा और इस इंजन को भी जनरल इलेक्ट्रिक ही अपने कब्जे में कर लेगा, यानी इस इंजन की डील भी अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक भारत के साथ में कर लेगा। लेकिन एमका इंजन की प्रोग्राम बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और इसको कोई भी देश अपने हाथ से नहीं छोड़ना चाहता, खासकर फ्रांस, क्योंकि फ्रांस चाह रहा है कि भारत के साथ में उसके डिफेंस टाइज इतने मजबूत हो जाएं कि भारत रसिया को भूल जाए और फ्रांस के साथ में ही सारी डिफेंस डील किया करे। इसीलिए वो बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि भारत एमका की डील अमेरिका के साथ में कर ले। और अभी खबर निकलकर ये आ रही है कि फ्रांस की कंपनी सेफ्रॉन द्वारा एक बहुत ही हैवी एम एट्टी engine पर काम किया जा रहा है और भारत ऐसा ही इंजन बनाना चाहता है जो कि एमका के लिए सुइटेबल हो, जिसकी थ्रस्ट कम से कम 110 किलो न्यूटन से 120 किलो न्यूटन के बीच में हो। वही इंजन भारत के एमका प्रोजेक्ट के लिए सुइटेबल होगा। और अब फ्रांस की ओर से यह ऑफर किया गया है कि वह भारत को 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन को बनाकर भारत को देगा उसके एमका मार्क टू वर्जन के लिए। फ्रांस ने कहा है कि हम एम एट्टी इंजन पर काम बहुत तेजी से कर रहे हैं और यही वो इंजन है जिसको फ्रांस अपने नेक्स्ट जनरेशन फाइटर जेट में इस्तेमाल करने वाला है। इस पर काम अभी शुरू किया गया है और आने वाले पांच सालों में ही इसे डेवलप कर लिया जाएगा और फाइटर जेट में लगाकर इसका टेस्ट भी कर लिया जाएगा और इसको तब तक कंप्लीट कर लिया जाएगा जब भारत का एमका और इसको तब तक बनाकर कंप्लीट कर लिया जाएगा जब तक भारत का एमका बनकर तैयार होगा, क्योंकि फ्रांस चाहता है कि जल्दी से जल्दी इस इंजन को पूरी तरीके से कंप्लीट करके ट्रायल्स वगैरह खत्म करके इसे तैयार किया जाए, जिससे कि भारत को एमका के लिए इस इंजन का ऑफर दिया जाए। रिपोर्ट्स ने यह भी क्लेम किया है कि यही वो इंजन है जो कि भारत के एमका में लगने वाला है, जो कि एमका मार्क टू में इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ पर बताया जा रहा है जब एमका बनकर तैयार होगा तभी यह इंजन भी बनकर तैयार होगा। और फ्रांस भी यही कह रहा है कि हम पांच सालों के अंदर ही इस इंजन को बनाकर तैयार कर देंगे और भारत को भी इसे थमा देंगे एमका प्रोजेक्ट के लिए। अगर ऐसा होता है तो भारत और फ्रांस के बीच में डिफेंस टाइज बहुत ही तेजी से मजबूत होंगे, क्योंकि भारत भी चाह रहा है कि उसे एमका के लिए 110 से 120 किलो न्यूटन के बीच के थ्रस्ट वाला इंजन मिले, जो कि भारत के एमका प्रोजेक्ट के लिए सुइटेबल होगा। और फ्रांस इसी को लेकर जिद पर अड़ा है कि हम एमका इंजन बनाकर भारत को देंगे, जो कि एक नेक्स्ट जनरेशन वाला इंजन होने वाला है और ये पूरी तरीके से नया इंजन होगा जो कि फ्रांस भारत को देगा। अब देखने वाली बात यह है कि क्या सच में भारत फ्रांस के इस इंजन को अपने एमका प्रोग्राम में इस्तेमाल करेगा या फिर नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। बहरहाल पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है, अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा।